Hello and welcome to my YouTube channel my classroom. आज हम Class-6 का चैप्टर नंबर वन क्या, कब, कहां और कैसे करेंगे। वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना ताकि आपको पूरा चैप्टर अच्छे से समझ में आए। इस बुक के सारे चैप्टर एंशिएंट History के हैं। Now we start. इस चैप्टर में हम देखेंगे कि अतीत की जानकारी हमें कैसे मिलती है, लोग कहाँ रहते थे, लोगों की यात्राएं, देश का नाम, कृषि, भोजन एक्सेट्रा। अब चैप्टर की स्टार्टिंग में ही एक क्वेश्चन किया गया है कि कैसे पता लगाएँ। जैसे कि अगर हमें कल के बारे में जानना हो तो हम रेडियो, टीवी या फिर न्यूज़पेपर की हेल्प ले लिया करते हैं। उसी तरह अगर हमें लास्ट ईयर के बारे में जानना हो तो हम किसी ऐसे व्यक्ति से पूछ सकते हैं जिसे लास्ट ईयर की स्मृति हो, यानी उस समय किस, उस समय की उसको याद हो। उसी तरह अगर हमें अतीत के बारे में जानना हो कि उस समय लोग कैसे रहा करते थे, क्या खाते थे, यात्राएं कैसे करते थे, तो इन सारी चीज़ों के बारे में हमें इस चैप्टर में देखने को मिलता है। लोग कहाँ रहते थे? कई लाख वर्ष पहले से लोग नर्मदा नदी के तट पर रह रहे हैं। यहाँ रहने वाले कुछ कुशल संग्राहक नर्मदा नदी के तट पर रह रहे थे। लोगों ने नर्मदा नदी के तट पर रहना स्टार्ट कर दिया था और वहाँ पे रहने वाले जो लोग थे वो भोजन के लिए जड़ों, फलों और जंगल के जो उत्पाद होते थे, जंगल की जो चीज़ें होती थी उसके ऊपर डिपेंडेंट थे। इसके अलावा वो लोग आखेट यानी की शिकार भी किया करते थे, हंटिंग। उसके बाद आता है पच-, उत्तर पश्चिम की सुलेमान और किरथक पहाड़ियों के कुछ क्षेत्रों में लगभग आठ हज़ार, आठ हज़ार वर्ष पूर्व स्त्री पुरुषों ने सर्वप्रथम गेहूं तथा जौ उपजाना शुरू किया था। मैप में किरथक और सुलेमान, जहां पर सबसे पहले जौ और गेहूं उपजाए गए थे। उसके बाद लोगों ने भेड़, बकरी और गाय बैल जैसे पशुओं को भी पालतू बनाना शुरू कर दिया था। इसके बाद उत्तर पूर्व में गारो तथा मध्य भारत में विंध्य पहाड़ियों के क्षेत्रों में कृ-, वहाँ पे भी कृषि, कृषि का विकास हुआ और सबसे पहले चावल उगाया गया था। ध्यान रखना आप लोग कि उत्तर पश्चिम की सुलेमान और किरथक में गेहूं और जौ उगाया गया था सबसे पहले, और उत्तर पूर्व गारो में और विंध्य पहाड़ियों में सबसे पहले चावल उगाया गया था। और उसके बाद गंगा व सहायक नदियों के किनारे तथा समुद्र तटवर्ती इलाकों में नगरों का विकास होने लगा। लगभग पच्चीस सौ वर्ष पूर्व से ही इसकी स्टार्टिंग हो गई थी। गांव बसने लगे, नगर के नगर रहने, अ, बसने शुरू हो गए। लोग एक साथ झुंड में रहना शुरू कर चुके थे। गंगा के दक्षिण में नद-, नदियों के आसपास मगध, जो आज का बिहार है, नामक एक विशाल राज्य की स्थापना हो गई और इसकी स्थापना करने वाले जो शासक थे वो बहुत शक्तिशाली थे। इसके बाद ही बहुत से और राज्य स्थापित होने लगे थे।
लोगों द्वारा की जाने वाली यात्राएँ, यानी पुराने टाइम में लोग यात्रा कैसे करते थे या क्यों करते थे। पहले के टाइम की जो यात्राएँ थी वो आज के जैसी नहीं थी। आज की हमारी जो ट्रैवलिंग है वो बहुत ईजी है, लेकिन पहले ऐसा नहीं था। लोगों ने सदैव उपमहाद्वीप के एक हिस्से से दूसरे हिस्से तक की यात्राएँ की। कभी-कभी लोगों की यात्राएँ पर्वतों, पहाड़ियों, नदियों के कारण जोखिम भरी होती थी, परंतु लोग फिर भी यात्रा करते थे। ये क्वेश्चन पेपर में भी पूछा जाता है कि क्यों करते थे, इतनी जोखिम भरी होती थी या लोगों द्वारा की जाने वाली यात्राओं के क्या कारण थे, ऐसे करके। तो इसके काफ़ी सारे कारण हैं, जैसे कि पहला, लोग काम की तलाश में एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाते थे, तो पहला पॉइंट बनता है काम की तलाश में। दूसरा, कभी प्राकृतिक आपदाओं के कारण एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाया करते थे। अगर कहीं पे बाढ़ आ जाए, सूखा पड़ जाए, तो वहाँ पे खाने की कमी हो जाती थी, जिसकी वजह से भी लोग एक जगह से दूसरी जगह जाते थे। इसके अलावा जो सेना होती थी वो दूसरों पर विजय हासिल करने के लिए, अधिकार क्षेत्र अधिकार करने के लिए भी एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाते थे। और जो व्यापारी लोग थे वो अपनी मूल्यवान वस्तुओं को एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाया करते थे बेचने के लिए। उसके अलावा जो धार्मिक गुरु थे वो शिक्षा और सलाह देने के लिए एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाते थे। कुछ लोग नए और रोचक स्थानों की खोज में भी जाया करते थे। इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग प्लेसेस खोजने के लिए भी लोग अलग-अलग जगह पर जाते थे। और इस आवागमन से, मतलब एक जगह से दूसरी जगह जाने की वजह से ही जो हमारी संस्कृति थी वो समृद्ध हो गई। कई लोग उपमहाद्वीप के बाहर से भी आए और बस गए। लोगों के आवागमन से हमारी संस्कृति परंपराओं को समृद्ध किया। आ, हमारा किसी और जगह जाना या वहाँ से लोगों का आना, तो इससे आवागमन बढ़ा, तो हमने उनकी संस्कृति अपनाई, उन्होंने हमारी संस्कृति अपनाई। इससे जो सांस्कृतिक परंपराएँ थी वो काफ़ी समृद्ध हुई। अब आता है देश का नाम। अपने देश के लिए हम प्राय इंडिया और भारत जैसे वर्ड्स का यूज़ करते हैं। बेसिकली हम इंडिया या भारत कहते हैं। तो जो इंडिया वर्ड है ये इंडज से निकला है, जिसे संस्कृत में सिंधु कहा जाता है। इंडिया शब्द इंडज से निकला है, इंडिया शब्द इंडज से निकला है, जिसे संस्कृत में सिंधु कहा जाता है। उत्तर पश्चिम की ओर से आने वाले यूनानियों ने सिंधु को इंदौस और हिंदौस नदी के पूर्व में स्थित नाम को इंडिया कहा। उत्तर पश्चिम की ओर से आने वाले यूनानियों ने सिंधु को इंदौस और हिंदौस नदी के जो पूर्व में स्थित थे उसको इंडिया कहा था। भरत नाम का प्रयोग, यहाँ पे भरत है, भारत नहीं, भरत नाम का प्रयोग उत्तर पश्चिम में रहने वाले लोगों के लिए, लोगों के एक समूह के लिए किया जाता था। ठीक है, इंडिया जो वर्ड है वो इंडस से निकला है, ध्यान रखना, जिसे संस्कृत में सिंधु कहते हैं। अब आता है अतीत की जानकारी के स्रोत, यानी अतीत के बारे में हमें कैसे पता चलता है, कहाँ कहाँ से पता चलता है, उसके क्या क्या सोर्सेज हैं। तो फर्स्ट जो है वो है पांडुलिपि। ओके, तो पांडुलिपि क्या होता है? और तो जो किताबें पुराने टाइम पे हाथों से लिखी जाती थी उसे पांडुलिपि कहा जाता था, जो कि भुज्रपत, भुज्र नामक जो पेड़ होता था उसके भोजपत्रों पर या फिर तार, ताड़पत्रों पर लिखे जाते थे। पांडुलिपि ताड़पत्रों अथवा हिमालय क्षेत्र में उगने वाले भुज्र नामक पेड़ की छाल से विशेष तरीके से तैयार भोजपत्र पर लिखे जाते थे। पांडुलिपि हाथ से लिखे जाते थे और ताड़पत्रों या भोजपत्रों पर लिखे जाते थे। यहाँ पे जो ये पांडुलिपि है ये लगभग एक हज़ार वर्ष पहले की है और ये किताब का एक पन्ना है, इसमें हाथ से लिखा गया है, ठीक है। अब आता है जो पांडुलिपि है उसको अंग्रेजी में मैन्युस्क्रिप्ट भी कहते हैं, जो कि लैटिन शब्द मेनू से निकला है और मेनू का अनुवाद होता है हाथ से, ठीक है। मैन्युस्क्रिप्ट जो इंग्लिश का इंग्लिश का वर्ड है, लेकिन ये लैटिन शब्द मेनू से निकला हुआ है। बहुत से जो हमारे पांडुलिपियाँ थी पुराने टाइम की, वो कीड़े मकोड़ों ने खा ली या वो ख़त्म हो गई हैं, लेकिन कुछ पांडुलिपियाँ अभी भी पाई जाती हैं। ये ज़्यादातर मंदिरों और विहारों में प्राप्त होते हैं। पांडुलिपियों में महाकाव्य, कविताएँ, नाटक या राजाओं का जो जीवन होता था उसके बारे में, उसके बाद जो मेडिसिन्स होती थी या विज्ञान, इन सारी चीज़ों के बारे में लिखा जाता था। ये संस्कृत, प्राकृतिक और तमिल भाषाओं में लिखे जाते थे। जो प्राकृतिक भाषा थी वो उसका प्रयोग आम लोग किया करते थे। उसके बाद आता है अभिलेख। ये हमारा सेकंड सोर्स है। फर्स्ट सोर्स हुआ हमारा मैन्युस्क्रिप्ट, सेकंड है हमारा अभिलेख। अतीत की जानकारी हमें अभिलेखों द्वारा भी होती है। अभिलेख कुछ ऐसे दिखते हैं, ये पत्थरों पर लिखे जाते थे। जो पांडुलिपि होते थे वो भूर्जपत्र पर लिखे जाते थे, बल्कि जो अभिलेख होते थे वो पत्थर या धातु पे लिखे जाते थे। तो ऐसे लेख पत्थर अथवा धातु जैसी कठोर सतह पर उत्कीर्ण किए गए थे और ये लंबे समय तक चलते थे। शासक अथवा अन्य लोग अपने आदेशों को उत्कीर्ण करवाते थे। शासक या जो भी लोग आदेश दिया करते थे उसको उस पर लिखा जाता था। अब हमारा थर्ड आता है पुरातत्वविद। अतीत में बनी और प्रयोग की जाने वाली वस्तुओं का अध्ययन करने वाले व्यक्ति को पुरातत्वविद कहा जाता है। जो लोग भी पास्ट की चीज़ों का अध्ययन करते हैं, उनके बारे में रिसर्च करते हैं, उसको पुरातत्वविद कहा जाता है। तो फर्स्ट सोर्स हुआ हमारा पांडुलिपि, फर्स्ट सोर्स पांडुलिपि, सेकंड अभिलेख और थर्ड है पुरातत्वविद। पुरातत्वविदों से भी हमें पुराने टाइम की बातें पता चलती हैं। पुरातत्वविद जो थे वो ईंट से बनी इमारतों, अवशेषों, चित्रों व मूर्तियों का अध्ययन करते हैं। वह औजारों, हथियारों, आभूषणों, बर्तनों, सिक्के की प्राप्ति के लिए छानबीन और खुदाई भी कर, करते हैं। जैसे कि ये है मृतभांड जो लेफ्ट साइड में है, आपको फिगर में दिख रहा होगा, ये सैंतालीस सौ साल पुराना है, जो उस टाइम पे शायद सामान रखने के लिए यूज़ किया जाता हो। और जो राइट साइड में दिख रहा है फिगर, वो सिक्के हैं जो पच्चीस सौ साल पुराने हैं। ठीक है, तो इन सब की खुदाई पुरातत्वविदों के द्वारा की जाती है, फिर वो लोग इस पर रिसर्च भी करते हैं। तो ये भी हमारा एक सोर्स है। जो पुरातत्वविद होते हैं वो जानवरों, चिड़ियों तथा मछलियों की हड्डियाँ भी ढूंढते हैं और इसके ऊपर भी खोजबीन करते हैं। तो जो इतिहासकार होते हैं वो पांडुलिपि, अभिलेख तथा पुरातत्वविद से ज्ञात जो हमें जानकारी मिलती है उसको सोर्स कहते हैं। ठीक है, स्रोत शब्द का वो लोग इस्तेमाल करते हैं। ये हमारे अभिलेख हैं। अब आता है अतीत एक या अनेक। जैसे कि अलग अलग लोगों का जो पास्ट है वो अलग अलग है, इसीलिए हमारी बुक में जो अतीत शब्द है उसका प्रयोग बहुवचन के रूप में किया गया है। ठीक है, अलग अलग समूह के लोगों के लिए अतीत के अलग अलग मायने हैं। ठीक, जैसे कि पशुपालकों, कृषकों का जीवन राजाओं और सैनिकों के जीवन से भिन्न था। जो राजाओं की लाइफस्टाइल था वो एक किसान के या पशुपालक के लाइफस्टाइल से अलग था, इसीलिए राजा का अतीत अलग होगा और पशुपालक का अतीत अलग होगा। इसीलिए अतीत को बहुवचन के रूप में हमारी बुक में इस शब्द इस शब्द का प्रयोग बहुवचन के रूप में किया गया है। उस समय भी देश के अलग अलग व्यवहारों और रीति रिवाजों का पालन करते थे। उस समय के जो लोग थे वो लोग भी अलग अलग मतलब कुछ लोग दूसरे लोगों से अलग रीति रिवाज का पालन करते थे। जैसे हमारे यहाँ पे है कि मध्य प्रदेश का कल्चर गुजरात के कल्चर से अल, अलग होगा या फिर बिहार का कल्चर हिमाचल प्रदेश के कल्चर से अलग होगा। तो ऐसा पहले भी था, इसीलिए जो लोगों का अतीत है वो भी एक दूसरे से अलग होता था। जैसे कि अंडमान द्वीप के जो लोग थे वो भोजन मछलियाँ पकड़ के या शिकार करके या फिर फल फूल के द्वारा करते थे, बल्कि जो शहरों में रहने वाले लोग थे वो भोजन के लिए दूसरे व्यक्तियों पर निर्भर करते थे। आज भी बहुत सी जगह ऐसा है। इसीलिए अतीत की जो परिभाषा है वो अलग अलग लोगों के लिए अलग अलग है। उस समय शासक अपनी विजयों का लेखा जोखा रखते थे, बल्कि जो शिकारी, मछुआरे, संग्राहक या कृषक थे तथा पशुपालक आदि अपने कार्यों का लेखा जोखा नहीं रखते थे। इसीलिए हमें शासकों के बारे में तो काफ़ी जानकारी मिल जाती है, लेकिन इन लोगों के बारे में जो मछुआरे या शिकारी या संग्राहक होते इनके बारे में उतनी जानकारी नहीं मिलती है। ओके, अब आता है तिथियों का मतलब, यानी जो वर्ष की गणना होती है हमारी बुक में आपको डेट्स काफ़ी दिखाई देंगी, जैसे 2200 वर्ष पूर्व या ईसा पूर्व ऐसे करके। तो इसकी गणना कैसे होती है? तो वर्ष की जो गणना है वो ईसाई धर्म के जो प्रवर्तक थे ईसा मसीह, उनके जन्म के आधार पर की जाती है। ठीक है, जैसे कि फिगर में आप देखो जो जीसस का बर्थ है, year of the birth Jesus, इसको आप ज़ीरो मान लो, तो उसके बाद का जो टाइम पीरियड है उसे ईस्वी में रखा जाता है, और जो उनके जन्म से पहले का टाइम पीरियड है उसे ईसा पूर्व में रखा जाता है। ठीक है, यानी उनके जन्म के बाद के टाइम पीरियड को हम एडी या फिर सी ई भी लिख सकते हैं। और उनके बर्थ से पहले का जो टाइम पीरियड है उसको ईसा पूर्व यानी बीसी लिखा जाता है। ठीक, एडी मतलब एनोडोमिनी, ईसा मसीह के जन्म के वर्ष, बी सी ई मतलब बिफोर कॉमन एरा, सी मतलब कॉमन एरा, बी पी मतलब बिफोर प्रेजेंट, वर्तमान से पहले। ये डेट्स काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है। Okay, thank you so much.